नमस्कार, bhavishyavani में आपका स्वागत है। रोज की तरह एक बार फिर मैं हाजिर हूँ आपका भविष्य, आपके राशि का भविष्य बताने के लिए। आज फाल्गुन मास के शुक्ल पक्ष की उदया तिथि चतुर्दशी और सोमवार का दिन है। आज रात आठ बजकर पचपन मिनट तक सुकर्मा योग रहेगा। आज रात बारह बजकर पाँच मिनट तक मघा नक्षत्र रहेगा। आज के दिन होलिका दहन किया जाएगा। आगे हम इसी पर विस्तृत चर्चा करेंगे। आज हम सबसे पहले बात करेंगे मुकदमा दायर करने या अपनी बात रखने के योग की, यानी कि याई जैद योग की। तो बता दूं कि आज ये योग नहीं बन रहा है। अब यह योग 9 मार्च की रात आठ बजकर पचपन मिनट से अगली सुबह पाँच बजकर सत्तावन मिनट तक रहेगा। और इसके बाद बात करते हैं सर्वार्थ सिद्धि योग, यानी कि सारे काम बनाने वाले योग की। तो बता दूं कि आज यह योग नहीं बन रहा है। अब यह योग 9 मार्च की भोर चार बजकर बीस मिनट से सुबह छः बजकर अट्ठारह मिनट तक रहेगा। और इस क्रम में आइए अब चर्चा करते हैं आज के शुभ मुहूर्त यानी कि फेवरेबल टाइम की। अगर आप किसी को प्रपोज करना चाहते हैं तो उसके लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त 8 मार्च की रात आठ बजकर तेरह मिनट से रात ग्यारह बजकर सत्तावन मिनट तक रहेगा। नया बिजनेस शुरू करने के लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त 12 मार्च की सुबह आठ बजकर बयालीस मिनट से दोपहर दो बजकर सत्ताईस मिनट तक रहेगा। कंस्ट्रक्शन शुरू कराने के लिए भी आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त 9 मार्च की सुबह छः बजकर उनसठ मिनट से दोपहर पहले ग्यारह बजकर पचपन मिनट तक रहेगा। किसी इंडस्ट्रियल इंस्टीट्यूशन में लेन देन करने के लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त 9 मार्च की सुबह छः बजकर उनसठ मिनट से दोपहर पहले ग्यारह बजकर पचपन मिनट तक रहेगा। सीजेरियन ऑपरेशन कराने के लिए अब अच्छा मुहूर्त 8 मार्च की शाम सात बजकर तैंतालीस मिनट से रात नौ बजकर सात मिनट तक और एक बार फिर रात ग्यारह बजकर सत्ताईस मिनट से अगली सुबह आठ बजकर इकतीस मिनट तक रहेगा। जॉब ज्वाइन करने के लिए भी आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त 8 मार्च की शाम सात बजकर तैंतालीस मिनट से रात नौ बजकर सात मिनट तक रहेगा। मेडिकल ट्रीटमेंट शुरू कराने के लिए अब अच्छा मुहूर्त 9 मार्च की सुबह छः बजकर उनसठ मिनट से दोपहर पहले ग्यारह बजकर पचपन मिनट तक और एक बार फिर दोपहर दो बजकर नौ मिनट से रात नौ बजकर तीन मिनट तक रहेगा। और अब बात आती है अशुभ समय की। आकाश में कभी-कभी ग्रहों की मिलीजुली इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड कुछ क्षणों के लिए नेगेटिव हो जाती है। इस अशुभ क्रांति साम्य से एक नेगेटिव स्पार्क पैदा होता है। इससे चारों तरफ नेगेटिविटी फैल जाती है। इस समय में कोई भी शुभ कार्य करने से सफलता नहीं मिलती। आज सुबह आठ बजकर अड़तालीस मिनट पर अशुभ समय रहेगा। वैसे तो इससे सभी राशियां प्रभावित होंगी।
लेकिन मिथुन, सिंह, धनु और कुंभ राशियां विशेष रूप से प्रभावित होंगी। ध्यान रहे, इस समय के 12 मिनट पहले और 12 मिनट बाद तक कोई भी शुभ कार्य नहीं करना चाहिए। इसके साथ ही एक बात और बता दूं कि काम शुरू करते वक्त राहुकाल का ध्यान रखना बेहद जरूरी है। राहुकाल के दौरान कोई काम शुरू नहीं करना चाहिए। अगर कोई काम पहले से चल रहा है तो उसे जारी रख सकते हैं। आज दिल्ली में राहुकाल होगा सुबह आठ बजकर दस मिनट से सुबह नौ बजकर सैंतीस मिनट तक। मुंबई सुबह आठ बजकर चौबीस मिनट से नौ बजकर बावन मिनट तक। चंडीगढ़ सुबह आठ बजकर बारह मिनट से नौ बजकर चालीस मिनट तक। लखनऊ सुबह सात बजकर चौवन मिनट से नौ बजकर बाईस मिनट तक। भोपाल सुबह आठ बजकर सात मिनट से नौ बजकर पैंतीस मिनट तक। कोलकाता सुबह सात बजकर तेईस मिनट से सुबह आठ बजकर इक्यावन मिनट तक। अहमदाबाद सुबह आठ बजकर छब्बीस मिनट से नौ बजकर चौवन मिनट तक। और चेन्नई में राहुकाल होगा आज सुबह सात बजकर बावन मिनट से नौ बजकर इक्कीस मिनट तक। ये था कुछ शहरों का राहुकाल। और अब आज की यात्रा की शुभ दिशा क्या है, तो आज वो शुभ दिशा है उत्तर पूर्व और पूर्व। आज घर से निकलकर उत्तर पूर्व या पूर्व दिशा में जाइए। अगर आपको किसी और दिशा में यात्रा करनी हो तो घर के अंदर ही उत्तर पूर्व या पूर्व दिशा की ओर सात कदम चलिए, फिर क्लॉकवाइज घूमकर अपने काम पर चले जाइए। सारे दिन आपको शुभ यात्रा के शुभ परिणाम मिलते ही रहेंगे, यानी कि आपके तमाम काम बिना किसी विघ्न बाधा के पूरे होते रहेंगे। और आइए अब शुरू करते हैं सिलसिला राशिफल का। सबसे पहले बात रोज की तरह आज भी मेष राशि की। मेष राशि वालों, आज आपका दिन खुशनुमा रहने वाला है। आज आप खुद को सेहतमंद महसूस करेंगे। किसी नए कॉन्ट्रैक्ट से आपको बड़ा फायदा होने के योग बन रहे हैं। कुछ लोगों को आपकी उदारता पसंद आएगी। ऑफिस में सहकर्मी आपकी मदद के लिए तैयार खड़े रहेंगे। इस राशि के छात्रों को जल्द ही बड़ी सफलता मिलने वाली है। आज किसी काम में आपको सकारात्मक परिणाम मिलेगा जिससे आपको खुशी महसूस होगी। आज के लिए आपका लकी कलर है ब्लैक और लकी नंबर है नाइन। वृष राशि वालों, आज आपका दिन शानदार रहने वाला है। आज आप अपने जीवन में कुछ बदलाव करने की सोचेंगे। अगर आप कला के क्षेत्र से जुड़े हैं तो आपको तरक्की के कई नए रास्ते मिलेंगे। इस राशि के विद्यार्थियों के लिए आज का दिन बेहतरीन रहने वाला है। आपको किसी समस्या को सुलझाने का रास्ता तुरंत मिल जाएगा। आप अपने सभी कार्यों को बहुत हद तक समय से पूरा करने में सफल होंगे। आज के लिए आपका लकी कलर है मैजेंटा और लकी नंबर है सेवन।
मिथुन राशि वालों, आज का दिन आपके लिए बढ़िया रहने वाला है। आज आपको धन लाभ के कई मौके मिलेंगे। आज कोई कोर्ट केस, किसी कोर्ट केस का फैसला आपके पक्ष में आएगा। पेपर वर्क पूरा न होने से आपको कोई जरूरी काम, आपका कोई जरूरी काम देरी से पूरा होगा। परिवार के लोगों से आपको सहयोग प्राप्त होगा। जरूरत के वक्त वो आपके साथ खड़े रहेंगे। आज आप वाहन लेने का मन बनाएंगे। लव मेट्स के लिए दिन बेहतरीन रहने वाला है। आज के लिए आपका लकी कलर है ग्रीन और लकी नंबर है आठ। कर्क राशि वालों, आज का दिन आपके लिए उत्तम रहेगा। आज आप अपने सभी कार्य समय से पूरा करने में सफल होंगे। आपको कार्यों में किसी अनुभवी की राय लेना फायदेमंद रहेगा। जीवन साथी के साथ अपने रिश्तों को लेकर आप ज़्यादा ही भावुक होंगे। कारोबार में फायदा होगा, लेकिन आपको अपने खर्चों पर भी कंट्रोल बनाकर रखना हो बेहतर रहेगा। आज आपके दाम्पत्य रिश्ते में मजबूती आएगी। लवमेट्स कहीं घूमने का प्लान बनाएंगे। आज के लिए आपका लकी कलर है येलो और लकी नंबर है तीन। सिंह राशि वालों, आज का दिन आपके लिए बेहतरीन रहेगा। आज ऑफिस में किसी नए प्रोजेक्ट पर काम करने का मौका मिलेगा। आपको किसी लेन देन से फायदा होगा। किसी रिश्तेदार की मदद से आज कोई रुका हुआ कार्य पूरा होगा। इस राशि के जो लोग सिविल इंजीनियरिंग कर रहे हैं उनको आज किसी अच्छी कंपनी से जॉब के लिए ऑफर आएगा। आज जरूरी कामों से थोड़ा समय निकालकर अपने पसंदीदा कामों में बिताएंगे। आपकी प्रतिभा में निखार आएगा। आज के लिए आपका लकी कलर है पर्पल और लकी नंबर है तीन। कन्या राशि वालों, आज आपका दिन सामान्य रहने वाला है। आपको किसी भी काम में बड़ों की सलाह लेना बेहतर रहेगा। साथ ही बिजनेस में विरोधियों से भी आपको बचकर रहना चाहिए। खुद को फिट रखने के लिए आपको अपनी दिनचर्या में बदलाव करने की जरूरत है। लवमेट्स आज आपको लवमेट आज आपको आपकी पसंद का उपहार देंगे। जीवन साथी आज आपकी भावनाओं को समझने की कोशिश करेंगे। बच्चों का मन आज पढ़ाई से हट सकता है। आज के लिए आपका लकी कलर है व्हाइट और लकी नंबर है दो। तुला राशि वालों, आज का दिन आपके लिए उमंग से भरा रहेगा। आज पूरे दिन आपका मन प्रसन्न रहेगा। आपको किसी तरह के कानूनी मामले में बड़ी मदद मिलेगी। आज आप परिवार वालों के साथ घरेलू सामान की शॉपिंग करने जाएंगे। आपको दूसरों की मदद करने के मौके मिलेंगे। दोस्तों के साथ रिश्ते और मजबूत होंगे। ऑफिस में पदोन्नति होने के योग बन रहे हैं। आज आप अपना घर खरीदने के बारे में विचार करेंगे। आज के लिए आपका लकी कलर है ब्लू और लकी नंबर है नाइन। वृश्चिक राशि वालों, आज आपका दिन बेहतर रहेगा। कुछ लोगों से आपको उम्मीद से अधिक फायदा होगा। लवमेट्स को अचानक कोई गिफ्ट मिलेगा। थोड़ी मेहनत से आपको किसी बड़े धन लाभ का अवसर प्राप्त होगा। आपका दाम्पत्य जीवन सुखद बना रहेगा। दोस्तों की मदद से आप कोई घरेलू कार्य पूरा करने में सफल होंगे। ऑफिस में आपका कोई नया दोस्त बनेगा जिसके साथ लंबी दोस्ती चलेगी। आज के लिए आपका लकी कलर है ऑरेंज और लकी नंबर है चार।
धनु राशि वालों, आज आपका दिन घूमने फिरने में बीतेगा। आप परिवार वालों के साथ मनोरंजन के लिए कहीं ट्रिप पर जाने का प्लान बनाएंगे। इस राशि के व्यापारी वर्ग को अचानक कोई बड़ा धन लाभ होने के योग बन रहे हैं। रुका हुआ पैसा मिलने से आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार आएगा। आज आप अपने व्यापार की रणनीतियों में कुछ बदलाव करेंगे, जिसका फायदा भी आपको नजर आएगा। दाम्पत्य जीवन मधुरता से भरा रहेगा। आज के लिए आपका लकी कलर है मैरून और लकी नंबर है पांच। मकर राशि वालों, आज का दिन आपके लिए खुशियां लेकर आया है। आज आप लोगों को अपनी योजनाओं से सहमत कर लेंगे। ऑफिस में सीनियर्स आपके साथ को देखकर, आपके काम को देखकर खुश होंगे। लव मेट्स के लिए आज का दिन फेवरेबल रहने वाला है। विद्यार्थियों को प्रतियोगी परीक्षा में सफलता मिलेगी। दाम्पत्य जीवन में चल रही समस्याएं आज समाप्त होंगी। आप काम के मामले में किसी नई तकनीक को सीखने की भी कोशिश करेंगे। आज के लिए आपका लकी कलर है पिंक और लकी नंबर है सिक्स। कुंभ राशि वालों, आज आपका दिन अच्छा रहने वाला है। छोटे पैमाने पर अगर आप कोई काम शुरू कर रहे हैं तो आगे चलकर आपको फायदा होगा। आज आपको बिजनेस के सिलसिले में यात्रा करनी पड़ेगी। यात्रा सफल भी रहेगी। आसपास कुछ पॉजिटिव बदलाव आपकी ज़िंदगी को बेहतर बनाएंगे। आपके काम में कुछ नए लोग भी जुड़ सकते हैं। स्टूडेंट्स के करियर में आ रही रुकावटों का आज समाधान मिल सकता है। आज के लिए आपका लकी कलर है रेड और लकी नंबर है दो। मीन राशि वालों, आज का दिन आपके लिए व्यस्तता से भरा रहने वाला है। आज आपको किसी सामाजिक समारोह में जाने का मौका मिलेगा। जीवन साथी के साथ तालमेल बनाकर चलने की जरूरत है। आज आपका कॉन्फिडेंस बढ़ा हुआ रहेगा। सीनियर्स आपके किसी काम से खुश होंगे। आज आपकी सेहत में सुधार आएगा। सभी कार्यों में माता-पिता का सहयोग प्राप्त होगा। छात्र आज किसी प्रतियोगी परीक्षा के लिए फॉर्म भरेंगे। आज के लिए आपका लकी कलर है पीच और लकी नंबर है एक। और अब बात उनकी जिनका जन्मदिन है। जिनका जन्मदिन है वो भगवान शिव के दर्शन करें और जिनकी आज मैरिज एनिवर्सरी है वो आज गाय को गुड़ खिलाएं तो साल भर सुख और सौभाग्य बढ़ता ही रहेगा। और आइए अब चलते हैं अंकों की रहस्यमयी दुनिया में। moolank एक वालों, आज का दिन आपके लिए बेहतरीन रहेगा। आपको धन लाभ के अच्छे मौके मिलेंगे। moolank दो, आज आप उत्साह में रहेंगे जिससे आपका कोई रुका काम पूरा हो जाएगा। moolank तीन, आज कार्यों में आपको ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी जिससे थकावट महसूस होगी। moolank चार, आपको सबकी बातें ध्यानपूर्वक सुनना चाहिए, हो सकता है कुछ सीखने को मिले। moolank पाँच, उधार के लेन देन से बचें, पैसों को लेकर आपको सावधानी बरतनी चाहिए। moolank छः, जीवन साथी के साथ खुशी के पल बिताएंगे जिससे रिश्तों में प्यार बना रहेगा। moolank सात, मुश्किल काम में दोस्त का सहयोग मिलेगा जिससे काम पूरा हो जाएगा। moolank आठ, किसी समारोह में शामिल होंगे, वहां पर आपका कोई जानने वाला भी मिलेगा। moolank नौ, व्यापार में लाभ के अवसर प्राप्त होंगे, ये अवसर आपके लिए लाभदायक साबित होंगे।
और अब चर्चा वास्तुशास्त्र की। वास्तुशास्त्र में आज हम बात करेंगे होली की अग्नि के बारे में। धन लाभ के लिए, बिजनेस में मुनाफा कमाने के लिए आज तक आपने कई तरह के उपाय किए होंगे, लेकिन होली की अग्नि भी आपके लिए फायदेमंद हो सकती है। इसके बारे में सामान्यतया चर्चा नहीं होती। वास्तुशास्त्र के अनुसार छह अलसी की बाली और तीन गेहूं की बाली होली की अग्नि में जला लें, लेकिन ध्यान रहे बालियां पूरी तरह से न जले, थोड़ी आधी जली ही अधजली ही रहे। इन आधी जली हुई बालियों को लाल कपड़े में लपेटकर अपनी दुकान या शोरूम के एक कोने में रख दें। इससे आपके बिजनेस में खूब फायदा होगा। यदि आपको बहुत दिनों से पैसों की तंगी चल रही है तो पत्तियों सहित गन्ने को होली की आग में इस तरह डाल दें कि सिर्फ गन्ने की पत्तियां आग में जल जाएं और गन्ना बच जाए। इस तरह जले बचे हुए गन्ने को अपने घर या शॉप के साउथ वेस्ट यानी दक्षिण पश्चिम दिशा में खड़ा करके रख दीजिए, जल्दी ही आपको धन लाभ होगा। वास्तुशास्त्र में ये थी चर्चा होली की अग्नि के बारे में। उम्मीद है कि आप इस vastu टिप को अपनाकर फायदा जरूर उठाएंगे। और अब आज के दिन की सबसे विशेष बात, आज फाल्गुन शुक्ल पक्ष की उदया तिथि चतुर्दशी, दिन सोमवार, चतुर्दशी तिथि शाम चार बजकर सत्रह मिनट तक रहेगी। आज रात आठ बजकर पचपन मिनट तक सुकर्मा योग रहेगा। सुकर्मा योग के दौरान किए गए कार्यों में किसी भी प्रकार की बाधा नहीं आती। आज रात बारह बजकर पाँच मिनट तक मघा नक्षत्र रहेगा। आकाशमंडल में स्थित कुल सत्ताईस नक्षत्रों में से दसवां स्थान मघा नक्षत्र का है। मघा नक्षत्र का अर्थ है, मघा शब्द का अर्थ है बलवान या महान। इसका प्रतीक चिन्ह राज सिंहासन को माना जाता है। इसके अलावा मघा नक्षत्र का संबंध बरगद के पेड़ से बताया गया है। लिहाजा जिनका जन्म मघा नक्षत्र में हुआ हो उन लोगों को बरगद के पेड़ को नमस्कार करना चाहिए। आज के दिन ऐसा करने से आपको शुभ फलों की प्राप्ति होगी। और अब बात करते हैं होलिका दहन की। आज फाल्गुन शुक्ल पक्ष की चतुर्दशी तिथि शाम चार बजकर सत्रह मिनट तक ही रहेगी। उसके बाद पूर्णिमा लग जाएगी। शास्त्रों में फाल्गुन मास की पूर्णिमा बड़ी महत्वपूर्ण है। आज बुराई पर अच्छाई का, बुराई पर अच्छाई की विजय का दिन है। आज के दिन होलिका दहन किए जाने का प्रावधान है। वहीं कल के दिन एक दूसरे को अबीर गुलाल लगाकर होली का त्यौहार खेला जाने का विधान है। फिलहाल आज के दिन होलिका दहन का क्या महत्व है, आज के दिन होलिका दहन कब किया जाएगा, आज के साथ ही आज शुभ फलों की प्राप्ति के लिए कौन से उपाय किए जाएंगे, हम इन सब की विशेष चर्चा करेंगे। लेकिन उससे पहले सवाल यह है कि आज होलिका दहन का मुहूर्त क्या है।
होलिका कब जलाई जाएगी? फाल्गुन मास के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा को। पूर्णिमा तिथि आज शाम से शुरू होगी, कल शाम तक चलेगी। इसमें कब होगा? देखो, ये चीज़ इसका फैसला शास्त्र करेंगे या लोक व्यवहार करेगा। फैसला हमेशा शास्त्र करते हैं। लोक व्यवहार शास्त्रीय अनुशासन को अपनाता है, लेकिन जहां संदेह की रेखा होती है वहां पर महाजनो येन गतः सपंथा, बड़े बड़े लोग जिस रास्ते पे चलें उस रास्ते पर चलने का विधान है। अब यहाँ झंझट क्या है? क्यों छः और सात का विवाद है कि छः को होली जलेगी। अब अमूमन काशी में एक दिन पहले होली जलती, बाकी काशी से अन्यत्र होली जलती, तो काशी में छः तारीख को होली जलेगी, बाकी सात तारीख को होली जलेगी। अब ये क्या है मसला, इस पूरी मैथमेटिक्स को आप समझिए। अब चर्चा करते हैं तो बता दूं कि भद्रा रहित प्रदोष काल व्यापिनी फाल्गुन पूर्णिमा में होलिका दहन किए जाने का विधान है। अगर दो दिन पूर्णिमा प्रदोष व्यापिनी हो तो दूसरे दिन वो प्रदोष के प्रदोष को जब व्याप्त करें तो पहले दिन भद्रा के कारण होलिका दहन न करके दूसरे दिन ही किया जाता है। यदि दूसरे दिन प्रदोष का वो स्पर्श ही न करे और उसके पहले पहले वाले प्रदोष में भद्रा विद्यमान हो, लेकिन दूसरे दिन पूर्णिमा साढ़े तीन प्रहर अथवा उससे ज़्यादा हो, तो अगले दिन प्रतिपदा पूर्णिमा से अधिक मान वाली हो, तब दूसरे दिन ही प्रदोष व्यापिनी प्रतिपदा में होलिका दहन होता है। यदि वहां प्रतिपदा पूर्णिमा से कम मान वाली हो, तब भी पहले दिन भद्रा के पुच्छ में अथवा भद्रा के मुख को छोड़कर भद्रा में ही होलिका दहन किया जाता है। दूसरे दिन पूर्णिमा प्रदोष का स्पर्श ही न करे और पहले पहले दिन निशीथ से पहले भद्रा समाप्त हो जाए तो वहां भद्रा समाप्ति पर होलिका दहन किया जा सकता है। यदि वहां भद्रा निशीथ के बाद समाप्त हो रही है तो भद्रा के मुख को छोड़कर भद्रा में ही होलिका दहन होना चाहिए। यदि प्रदोष में भद्रा मुख हो तो भद्रा के बाद अथवा प्रदोष के बाद होलिका दहन किया जाना चाहिए। और दोनों दिन यदि पूर्णिमा प्रदोष को स्पर्श न करे तो पहले ही दिन भद्रा के पुच्छ भाग में होली जलाई जा सकती है।
यदि वहां भद्रा पुच्छ भी न मिले तो भद्रा में ही प्रदोष के उपरांत होलिका दहन करें। ये विभिन्न स्थितियां होलिका दहन के लिए शास्त्रों में बताई गई हैं। अब प्रश्न ये है, ये तो हमने आपको सारी शास्त्रीय प्रोविजंस बता दिए, अब आप भी सोच रहे होंगे कि भाई इतना क्यों गिना रहे हो, जो काम की बात है वो करिए ना। तो काम की बात पे आते हैं। काम देखो, ये भी जानना आपके लिए ज़रूरी है, अपने बच्चों को पास ऑन करने के लिए ज़रूरी है। These provisions ये आपके दिमाग में अक्स हो जाने चाहिए, जज्ब हो जाने चाहिए। इन सबको जानो, समझो, याद रखो, आने बच्चों को बताना है आने वाले समय में। तो अभी फिलहाल छः सात तारीख का क्या है इसको समझिए। पूर्णिमा तिथि छः तारीख यानी आज शाम चार बजकर सत्रह मिनट से शुरू होकर कल शाम छः बजकर दस मिनट तक रहेगी। देखो अब this is most important border line, कल की शाम छः बजकर दस मिनट। देखो टुमारो हम ये बात रिपीट नहीं करेंगे क्योंकि कल भी यही बात चर्चा करनी होगी, लेकिन ये समझ लो कि most important border line is शाम छः बजकर दस मिनट। पूर्णिमा तिथि आज शाम चार बजकर सत्रह मिनट से शुरू होकर कल शाम छः बजकर दस मिनट तक रहेगी, यानी आज पूर्णिमा पूर्णतः प्रदोष व्यापिनी है। हालांकि कल भी पूर्णिमा भारत के कुछ भागों में प्रदोष व्यापिनी रहेगी। आज शाम चार बजकर सत्रह मिनट से कल सुबह पाँच बजकर तेरह मिनट तक भद्रा रहेगी। लिहाजा आज के आज का दिन पूरा का पूरा प्रदोष भद्रा से दूषित है। अब देखो, पहली बात, आज का प्रदोष भद्रा से दूषित है, लेकिन भद्रा मुंह छोड़ करके होली जलाई जा सकती है। काशी में भद्रा का मुंह छोड़ के होली जलेगी क्योंकि काशी में एक दिन पहले जलती है। अब सात मार्च को पूर्णिमा साढ़े तीन प्रहर से अधिक है, यानी चौथे प्रहर के काफी भाग तक है, और प्रतिपदा यहां पूर्णिमा के मान से कम मान वाली है। पूर्णिमा का मान ज्यादा है, प्रतिपदा का मान कम है। तो पहले दिन भद्रा निशीथ काल के निशीथ के काफी बाद तक है। ऐसी स्थिति में पहले ही दिन भद्रा के मुख को छोड़कर भद्रा के पुच्छ में या भद्रा के पुच्छ में भी समय न मिले तो भद्रा में ही होलिका दहन किया जा सकता है। क्यों? अच्छा, यहाँ देखो, अब अब आते हैं उस एग्जाम्पल पर जो एक इंपॉर्टेंट सरल एग्जाम्पल है जिससे आप समझ जाएंगे। जब पहली जनवरी होती है तो सबसे पहले न्यूजीलैंड में क्यों पटाखे दगते हैं? क्योंकि सूर्य हमारा जो पूर्व सबसे पूर्वी हिस्सा है वो न्यूजीलैंड है और पश्चिमी हिस्सा हिस्सा वेस्ट में, ठीक है। तो दिन पृथ्वी गोल गोल घूम रही है ना, तो दिन की शुरुआत कहाँ से होती है? पूर्व से होती है। भारत के पूर्व में सनसेट छह बजकर दस मिनट के बाद तक जहां सूर्यास्त छह बजकर दस मिनट के पहले हो जाएगा वहां पूर्णिमा तिथि प्रिवेल करेगी दूसरे दिन की सात तारीख की, अ, सात, सात तारीख के सनसेट के बाद, यानी प्रदोष काल में। So I hope you will understand. ये जियोग्राफी से जुड़ी हुई घटना है। अब देखो, हमने आपको बताया भारत में पूर्व से, पूर्व से दिन की शुरुआत होगी और दिन का अस्त भी पूर्व में ही होगा। तो भारत के कुछ पूर्वी प्रदेशों में दूसरे दिन यानी सात मार्च को पूर्णिमा प्रदोष को स्पर्श कर रही है और वहां भद्रा का पूर्णतः अभाव भी है। ये महत्वपूर्ण बात है कि सात तारीख को पूर्णिमा कुछ प्रदेशों में प्रदोष काल को स्पर्श कर रही है, वहां भद्रा नहीं है। तो उन पूर्वी प्रदेशों में जहां सूर्यास्त शाम छह बजकर दस मिनट से पहले होगा, वहां पर होलिका दहन सात मार्च को ही प्रदोष काल में होगा। आपको बता दूं कि होलिका का ये त्योहार बहुत पुराने समय से मनाया जा रहा है और जैमिनी सूत्र के में इसका आरंभिक शब्द रूप होला का बताया गया है। वहीं कुछ शास्त्रों में होलिका को हुताशनी कहा गया है। हुताशन मीन्स अग्नि। इसके अलावा भारत देश की संस्कृति में इस दिन को राजा हिरण्यकश्यप और होलिका पर भक्त प्रहलाद की जीत के रूप में इस दिन को मनाया जाता है। दरअसल होलिका हिरण्यकश्यप की बहन थी और उसे आग में न जलने का वरदान प्राप्त था, जबकि हिरण्यकश्यप का पुत्र प्रहलाद भगवान विष्णु का परम भक्त था, जो कि हिरण्यकश्यप को, हिरण्यकश्यप असुर थे, उन्हें बिल्कुल भी पसंद नहीं था। इसलिए एक दिन हिरण्यकश्यप ने अपने बेटे की विष्णु भक्ति से परेशान होकर उसे होलिका के साथ आग में जलने के लिए बिठा दिया। लेकिन भगवान विष्णु की कृपा से प्रहलाद बच गया और होलिका आग में जल गई। तभी से होलिका दहन का ये त्यौहार मनाया जाने लगा। इस दिन होलिका दहन के समय जलती हुई आग में से भक्त प्रहलाद के प्रतीक स्वरूप मिट्टी में दबाए गए डंडे को निकाला जाता है, जबकि डंडे के आसपास जली हुई लकड़ियों को जलने दिया जाता है। आपको बता दूं कि आज के दिन लकड़ियों के ढेर के साथ ही गोबर के उपले या कंडे जलाने की भी प्रथा है। आज के दिन मतलब होली आज जलावें या कल जलावें, जिस दिन भी जलाना है इसे ये करना है। यहाँ गौर करने की बात यह है कि हमारे शास्त्रों में या हमारी परंपराओं में हर चीज़ बड़ी ही सोच समझ कर बनाई गई है। इन सबसे हमें कहीं ना कहीं फ़ायदा ज़रूर होता है। इसी तरह से आज के दिन गोबर के उपलों को जलाने के पीछे भी हमारी ही भलाई छिपी हुई है। दरअसल इस समय ये जो मौसम चल रहा है, इसमें वायुमंडल की स्थिति कुछ ऐसी होती है कि इसमें आसपास बहुत से कीटाणु पनपने लगते हैं और ये कीटाणु डायरेक्ट या इनडायरेक्ट रूप से हमारी सेहत को इफेक्ट करते हैं। और गोबर के अंदर कुछ ऐसी प्रॉपर्टीज़ होती हैं जिससे उन्हें जलाने पर हमारे आसपास मौजूद कीटाणु मर जाते हैं, साथ ही हमारी सेहत भी अच्छी रहती है।
और अब वक्त है आज के दिन किए जाने वाले खास उपायों का। अब उपायों पर जाएं उसके पहले हम एक बार फिर आपको दोहरा देते हैं। देखो, आज होलिका शाम चार साढ़े साढ़े चार के बाद पूर्णिमा लग जाएगी, लेकिन आज भद्रा है। जो बहुत भद्रा के मुंह को छोड़कर जलाना चाहते हो आज होली जला लें। भारत के पूर्वी प्रदेशों में, कुछ प्रदेशों में कल भी पूर्णिमा प्रदोष काल तक रहेगी, वहाँ कल ही जलाया जाना चाहिए। कुछ लोग उनकी नकल करके दिल्ली में भी सात तारीख को होली से जला रहे हैं, तो ठीक है, आपकी इच्छा, आप किसी भी तरह ग्राह्य कर सकते हैं, कैसे भी ले सकते हैं, लेकिन शास्त्रीय विधान यही है, इसको हमेशा ध्यान रखना चाहिए। अब उपाय की चर्चा करते हैं। अगर आप परिवार की खुशियों में बढ़ोतरी करना चाहते हैं तो आज आपको होलिका दहन के समय, आज या कल जब भी हो, होलिका दहन के समय पत्तों समेत गन्ने को सेकना चाहिए और उसको परिवार के सब सदस्यों में प्रसाद के रूप में देना चाहिए। साथ ही होलिका दहन के बाद परिवार के सब सदस्यों को गुलाल से तिलक लगाना चाहिए। आज के दिन ऐसा करने से आपके परिवार की खुशियों में बढ़ोतरी होगी। यहाँ एक बार फिर दोहरा दूं, दिल्ली गुड़गांव में भी कुछ लोग सात तारीख को होली जला रहे हैं, लेकिन छः बजकर दस मिनट तक ही पूर्णिमा तिथि है। दिल्ली में सूर्यास्त सात तारीख को छः बजकर चौबीस मिनट पर होगा, यानी सुनिश्चित रूप से पूर्णिमा तिथि प्रदोष के समय नहीं है। लेकिन बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जो लोग अपनी सुविधा के अनुसार कर लेते हैं। आगे चलते हैं। अगर आप अपनी तिजोरियों को धन धान्य से भरे रखना चाहते हैं तो आज होलिका पूजन के लिए एक थाली में गेहूं की बालियां, कुछ सिक्के, हल्दी की दो गांठें और बाकी पूजा सामग्री लेकर पूजा के स्थान पर जाएं और सबसे पहले होली की विधि पूर्वक पूजा करें। फिर थाली में रखी बालियों और सिक्कों की भी पूजा करें। इसके बाद गेहूं की बालियों में से कुछ बालियां और एक हल्दी की गांठ को होली में डाल दें और बाकी बची बालियों और एक हल्दी की गांठ अपने साथ थाली में रखें। सिक्कों को अपने साथ घर वापस ले आएं। उन सबको एक पीले रंग के कपड़े में बांधकर अपनी तिजोरी में रख लें। आज के दिन ऐसा करने से आपकी तिजोरियां हमेशा धन धान्य से भरी रहेंगी। अगर ऑफिस में कुछ दिनों से आपकी अपने सीनियर से नहीं बन रही है तो आज आपको एक सूखा नारियल लेकर उसे ऊपर की तरफ से काटना चाहिए और उसमें थोड़ा सा, मतलब जैसे ये नारियल लिया, ऊपर से थोड़ा सा ऐसे चॉप कर दो, उसमें अंदर थोड़ा सा गुड़ और अलसी के दाने डालकर होली की अग्नि में जलाना चाहिए। साथ ही हाथ जोड़कर प्रार्थना करनी चाहिए। आज के दिन ऐसा करने से ऑफिस में फिर से अपने सीनियर से आपकी बनने लगेगी।
अगर आप अपने खिलाफ दुश्मनों की चाल से बचे रहना चाहते हैं तो आज आपको गोबर के पांच उपलों की माला बनाकर, अब आज या कल जब भी होली जले है ना, माला बनाकर होलिका दहन के समय होली में डालनी चाहिए और दोनों हाथों से होली की अग्नि की गर्माहट को लेकर अपनी आंखों पर लगाते हुए कान से पीछे की तरफ ले जाना चाहिए। आज के दिन ऐसा करने से आप दुश्मनों की चाल से बचे रहेंगे। अगर आप अपने काम में ठीक तरह से ध्यान नहीं लगा पा रहे हैं तो आज आप एक मुट्ठी काले तिल लेकर अपने सिर के ऊपर से छः बार क्लॉकवाइज और एक बार एंटी क्लॉकवाइज उतार कर होली की आग में डाल दें। आज के दिन ऐसा करने से आप अपने काम में ठीक से ध्यान लगा पाएंगे। और अगर आप अपने कारोबार से जुड़े लोगों के साथ अच्छे रिश्ते स्थापित करना चाहते हैं तो आज आपको होलिका दहन के समय होली की पांच बार परिक्रमा करनी चाहिए और हर बार परिक्रमा पूरी करने के बाद होली में मखानों की आहुति देनी चाहिए। आज के दिन ऐसा करने से कारोबार से जुड़े लोगों के साथ आपके अच्छे रिश्ते स्थापित होंगे। अगर आप परिवार में रिश्तों को बेहतर बनाए रखना चाहते हैं तो आज आपको अपने हाथ को ऊपर की तरफ करके कच्चे सूत का धागा लेकर अपने पैर के अंगूठे से अपने हाथ की ऊंचाई तक नापना चाहिए। ऐसे ही घर के बाकी सब सदस्यों के साथ भी करना चाहिए। इसके बाद सारे धागों धागों को होली की आग में जला दें। अगर आपके यहाँ आज होली जल रही हो तो आज कीजिए, कल जल रही हो तो कल कीजिएगा। आज के दिन ऐसा करने से परिवार में सुख, शांति, समृद्धि होगी, रिश्ते बेहतर बने रहेंगे। अगर आप परिवार में सबकी अच्छी सेहत बनाए रखना चाहते हैं तो आपको होली की आग में गेहूं की बालियां भूननी चाहिए और भूनने के बाद सबसे पहले कुछ दाने होली में डालने चाहिए, फिर थोड़े-थोड़े दाने प्रसाद के रूप में परिवार के सब सदस्यों में बांट देना चाहिए और बची हुई बालियों को अगले दिन पक्षियों को खाने के लिए डाल सकते हैं। आज के दिन ऐसा करने से परिवार में सबकी सेहत अच्छी बनी रहेगी। अगर आप अपने वैवाहिक जीवन को हर तरह की परेशानी से बचाए रखना चाहते हैं तो आज आपको, आज का मतलब अगर आज आपके यहाँ होली जल रही है तो आज, अगर कल आपके यहाँ जल रही है तो कल, क्योंकि देखो हमारा तो गुवाहाटी में भी शो देखते हैं और गुजरात में भी देखते हैं, तो कहीं आज जलेगी कहीं कल जलेगी। तो जिस दिन होली जले उस दिन आपको अपने जीवन साथी के साथ मिलकर घर के बाहर एक चौमुखा आटे का दीपक जलाना चाहिए और होलिका दहन के समय होली की अग्नि में गेहूं या जौ के दानों के साथ पांच बताशों की आहुति देनी चाहिए। आज के दिन ऐसा करने से आपके वैवाहिक जीवन में कभी किसी प्रकार की परेशानी नहीं आएगी। अगर आप अपने बच्चों के जीवन में हर क्षेत्र में सफलता सुनिश्चित करना चाहते हैं तो आज आपको अपने बच्चों को होलिका पूजन के लिए अपने साथ ले जाना चाहिए और वहां जाकर विधि पूर्वक पूजा करनी चाहिए। साथ ही होलिका दहन के समय अपने बच्चों के हाथों से नारियल फल होली की अग्नि में डलवाना चाहिए। आज के दिन ऐसा करने से आपके बच्चों के जीवन में हर क्षेत्र में सफलता सुनिश्चित होगी।
और अगर आप अपनी या अपने जीवन साथी की कोई ख़ास इच्छा पूरी करना चाहते हैं तो आज आपको होलिका पूजन के बाद होली की परिक्रमा करते हुए पांच बार कच्चे सूत का धागा लपेटना चाहिए, साथ ही जल चढ़ाना चाहिए। आज के दिन ऐसा करने से आपकी या आपके जीवन साथी की जो भी इच्छा है वो जल्द से जल्द पूरी हो जाएगी। तो ये सारी चर्चा थी आज होलिका दहन के बारे में। उम्मीद है कि आप इस चर्चा का पूरा पूरा फायदा जरूर उठाएंगे। यहाँ एक ज़रूरी बात आपको बता दूं कि होल आज या कल होलिका दहन के बाद अग्नि ठंडी हो जाने पर होली की थोड़ी सी राख अपने घर लाकर जरूर रखें। कल होली के दिन इस मतलब होली के अगले दिन इस राख से कुछ खास उपाय किए जाने हैं, जिसके बारे में हम कल चर्चा करेंगे। एक बार फिर दोहरा दूं, बड़ा कंफ्यूजन है कि होली छः तारीख को होगी या होली सात तारीख को। देखो, होली प्रदोष काल में छः तारीख को है, लेकिन कुछ जगहों पर प्रदोष काल में वहाँ जहाँ सनसेट पहले हो रहा है छः बज के दस मिनट के पहले, वहाँ सात तारीख को भी है। इधर भद्रा है, उधर भद्रा नहीं है। तीसरी बात यह है कि जहाँ पूर्णिमा से प्रतिपदा छोटी है वहाँ प्रतिपदा व्यापिनी, जहाँ प्रदोष व्यापिनी पूर्णिमा नहीं है वहाँ पर भी होलिका दहन संभव है शास्त्रीय नियमों के अनुसार। तो कोई गलत नहीं है, दोनों सही है। जहाँ ज्योग्राफिकली कल है वहाँ कल करना चाहिए, जहाँ ज्योग्राफिकली आज है वहाँ आज करना चाहिए। अगर आज के बजाय कल कर लेंगे तो भी गलत नहीं होगा, और कल कर लेंगे तो किसी प्रकार से गलत नहीं। आज भी सम, काशी में आज ही होगी। और अब बात अवॉइड ऑफ the day की, यानी आज आपको क्या नहीं खाना है। आज 6 मार्च को फाल्गुन शुक्ल पक्ष की चतुर्दशी तिथि है। चतुर्दशी तिथि में अमावस्या, पूर्णिमा, संक्रांति, अष्टमी तिथियों में रविवार को श्राद्ध और किसी भी व्रत के दिन तिल के तेल से बनी चीज़ों और दही आदि का सेवन निषिद्ध है। चतुर्दशी तिथि आज शाम चार बजकर सत्रह मिनट तक रहेगी। उसके बाद पूर्णिमा तिथि लग जाएगी जो कि कल शाम छः बजकर नौ मिनट तक रहेगी। चतुर्दशी की तरह ही पूर्णिमा के बाद भी तिल के तेल से बनी चीज़ों और दही आदि का सेवन नहीं करना चाहिए। इस तरह तिथि का समय जानकर आप अपने खाने का शेड्यूल बना सकते हैं। बाकी आप कुछ भी खाइए, पीजिए, मौज कीजिए। और चलते चलते मैं आपको बता दूं कि कल आपका मनोबल बढ़ाने वाली दिशा है पूर्व और दक्षिण पूर्व। और अब सावधान कोरोना। ओम नमो नृसिंहाय हिरण्यकश्यप वक्षस्थल विदारणाय त्रिभुवन व्यापकाय कृमि विष विषाणु कुलोन्मूलनाय स्तंभोद्भवाय समस्त दोषान हर हर विसर विसर पच पच हन हन कंपय कंपय मथ मथ ह्रीं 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 फट फट ठह ठह ए हे हे रुद्र आज्ञापयति स्वाहा। और अब वक्त है आज की टिप ऑफ the day का। आज सफ़ेद रुमाल जेब में रखें, सारे दिन आपको खुशियां ही खुशियां हासिल होती रहेंगी। और अपना राशिफल जानने के लिए लॉग ऑन करें W W W dot india T V dot in और मुझसे व्यक्तिगत संपर्क करने के लिए फ़ोन करें double nine seven one triple zero two two six. Bhavishyavani में फिलहाल इतना ही। नमस्कार।
india tv हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।